नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। मैं सूरज कुमार झा और आप देख रहे हैं बिहार दैनिक न्यूज़ चैनल। अभी हम मौजूद हैं तेतरावाद पंचायत के चंद्रपुरा नाम के गांव में और हमारे पास जो बिल्डिंग दिख रही है, हमारे पीछे जो बिल्डिंग दिख रही है, ये सरकारी स्वास्थ्य केंद्र है तेतरावाद चंद्रपुरा का। स्थिति आप देख रहे हैं, गेट पे लॉक लगा हुआ है, ग्रिल में जंग लगा हुआ है और पीछे जंगल झाड़ जो भी है, आ, बिल्डिंग टूटा फूटा हुआ है, ढहा हुआ है और कोई स्टाफ यहाँ पे मौजूद नहीं है। ये है सरकारी सुविधा। जब इलेक्शन का समय आता है तो हमारे जितने भी प्रतिनिधि खड़े होते हैं या नेता बनने के इच्छुक होते हैं या नेता होते हैं, विधायक होते हैं, एमएलए होते हैं, एमएलसी होते हैं, वो आते हैं, लंबी लंबी डींगे मारते हैं, बातें करते हैं और जनता को लुभा के ठग के चले जाते हैं जो हमने सरकारी सुविधा दिया। तो आज हमारी पड़ताल तेतरावाद चंद्रपुरा के स्वास्थ्य उपकेंद्र में है और हमारे साथ यहाँ के ग्रामीण बंधु जनता हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो इस हॉस्पिटल के बारे में हम यहाँ के जनता से अब बात करेंगे जो क्या सुविधा मिलती है इस हॉस्पिटल में। हॉस्पिटल को देख के आपको पता चल गया होगा जो यहाँ बरसों से ताला लगा हुआ है। स्टाफ अगर यहाँ पे बहाल भी है तो आते हैं, काम करके जाते हैं, कोई ढंग का काम नहीं होता है, कोई इलाज नहीं होता है। जो भी स्टाफ हैं वो आते हैं और यहाँ के ग्रामीणों के कहने के अनुसार बाइक से आते हैं, हॉस्पिटल के बाहर ही रुकते हैं, बात करके सिर्फ चले जाते हैं। इलाज दवाई के नाम पे कुछ नहीं है इस हॉस्पिटल में। गेट लगा हुआ है इसीलिए हम अंदर नहीं जा सकते हैं, लेकिन हमारे साथ कुछ भाई बंधु जुड़े हुए हैं तो हम उनसे बात करेंगे। भैया, कितना दिन से ये हॉस्पिटल यहाँ पे बना है, पहले ये तो बताइए।
ये हॉस्पिटल तो लगभग दस साल से ऊपर से होगा।
दस साल से, दस पंद्रह साल हॉस्पिटल का हो गया। दस पंद्रह साल में यहाँ डॉक्टर बैठता है, इलाज होता है?
इलाज कभी नहीं होता है, कभी आता है, आने के बाद दो मिनट रुकता है, अपना चले जाता है।
सिर्फ दो मिनट के लिए
हाँ, उसको बाद फिर अपने चले जाते हैं, अपने मन मानी करता है।
आता। दवाई में मतलब इलाज होता है, जैसे कि सभी जगह प्राइवेट में हम लोग इलाज करवाने जाते हैं। आ? हाँ। सिर्फ मतलब पोलियो की दवाई के लिए यहाँ पे
हाँ, पोलियो की दवाई देता है बस, और कोई बच्चा के लिए आता है तो पोलियो वाला आता है, दवा पिला करके अपना लेकर के चले जाते हैं।
सिर्फ पोलियो दवाई मिलता है और कोई इलाज नहीं है, बाकी इलाज कोई सुविधा नहीं है।
कोई कोई सुविधा नहीं है।
तो यहाँ पे स्थिति जो है काफ़ी दयनीय है हॉस्पिटल की। यहाँ के ग्रामीणों के कहने के अनुसार यहाँ पे सिर्फ पोलियो का जो डोज होता है दो बूंद जिंदगी का, वो मिलता है। उसके अलावा कोई इलाज, कोई स्टाफ यहाँ पे मुहैया नहीं करवाया जाता है, कुछ नहीं होता है। और यहाँ का जो स्थिति आप देख के ही पता चल जाएगा यार, गेट में ताला लगा हुआ है, कोई आता जाता नहीं है। हमारे साथ दादा है, क्या दादा कितना इलाज होता है इस हॉस्पिटल में?
नहीं कुछ नहीं होता है अभी।
हाँ, तो यहाँ हाँ, तो यहाँ के हम ग्रामीण प्रतिनिधि जो है तेतरावाद चाँदपुरा के जो भी मुखिया सरपंच या वार्ड कमिश्नर या इस क्षेत्र के अलौली विधानसभा क्षेत्र के जो भी हमारे अभी नवनिर्वाचित विधायक हों, सांसद हों, इस एरिया के जो भी हों, तो उनको हम ये दिखाना चाहते हैं जो आप बार बार कहते हैं, जो सुशासन सरकार में, नीतीश कुमार जी के सरकार में हमने विकास किया, हमने हॉस्पिटल बनाई, हमने स्वास्थ्य विभाग को देखा, हमने शिक्षा देखा, तो यही है हमारे बिहार का स्वास्थ्य, यही है हमारे बिहार का भविष्य, यही है स्थिति।
खाली पोलिया का सुइया देता है हो गया।
देख सकते हैं आप, जंगल झाड़ पूरा जमा हुआ है, कोई इलाज नहीं, कोई स्टाफ नहीं, हॉस्पिटल के नाम पे सिर्फ बिल्डिंग बना के छोड़ दिया गया है और कुछ नहीं है यहाँ पे। काफ़ी दयनीय स्थिति है। सिर्फ पाँच साल में एक बार आएंगे, जो भी हमारे स्थानीय प्रतिनिधि हों या बाहर के हों, पाँच साल में एक बार सिर्फ आएंगे, चेहरा दिखाएंगे, लंबी लंबी डींगे मारेंगे, जनता को बेवकूफ़ बना के वोट लेके नेता बनेंगे और फिर समाज का विकास नहीं होगा, आज फिर पंचायत का विकास नहीं होगा, सिर्फ हमारे प्रतिनिधि का विकास होगा। तो ये है सरकारी सुविधा। हम अपने जनता को जागरूक करने में लगे हुए हैं और हर एक दिन एक ना एक अलग स्वास्थ्य उपकेंद्र हो या शिक्षण संस्थान हो या प्रशासनिक संस्थान हो, हमारा कैमरा, हमारा माइक, हम बार बार कह रहे हैं, जो हर एक दिन एक संस्थान पे पहुंचेगा और वहाँ की स्थिति परिस्थिति जो है आपके सामने रखेंगे। ये है अलौली विधानसभा क्षेत्र के तेतरावाद चाँदपुरा के चंद्रपुरा नामक गांव के स्वास्थ्य उपकेंद्र की हालत, जो कि बद से बदतर स्थिति में है। गेट पे ताला है, गेट पे जाम लगा हुआ है, सेटरिंग वाला पटरा है। अभी दिन के साढ़े दस ग्यारह बज रहे हैं, एक भी स्टाफ यहाँ पे मौजूद नहीं है। ग्रामीणों के कहे जाने के अनुसार यहाँ पे सिर्फ पोलियो खुराक दिलवाने के लिए ये सरकार बिल्डिंग बनाई है, तो उसके लिए क्या है, और यही स्वास्थ्य उपकेंद्र है यहाँ पे। तो ये स्थिति है। फिर हम मिलेंगे आपको कैमरामैन अविनाश कुमार के साथ। मैं सूरज कुमार झा विदा लेता हूँ, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, प्रणाम।